हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई हो बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। हम लोग Art & Culture के बहुत शानदार प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं और आज के प्रश्न भी आपके सारे upsc के आए हुए हैं। और आज के प्रश्न आप लोगों के जो है नितिन सिंघानिया की पुस्तक से बनाए जा रहे हैं, जो कला एवं संस्कृति की सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक है नितिन सिंघानिया। हमने आज सारे प्रश्न नितिन सिंघानिया की पुस्तक से लिया है, जो सारे upsc में आए हुए हैं और बाकी सभी एग्ज़ाम के लिए भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। आज आपका पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन नगर बंधों की श्रृंखला बनाकर और जुड़े हुए जलाशयों से जल मोड़कर जल संचयन और प्रबंधन की विस्तृत प्रणाली के लिए सुविदित है? आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन नगर बांधों की श्रृंखला बनाकर और जुड़े हुए जलाशयों में जल मोड़कर जल संचयन और प्रबंधन की विस्तृत प्रणाली के लिए सुविदित है। शानदार प्रश्न है। upsc का पहला ऑप्शन है धौलावीरा, दूसरा है कालीबंगा, तीसरा है राखीगढ़ी और चौथा है रोपड़। बताएंगे बच्चा लोग आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा। तो याद रखेंगे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट तथ्य आयोग का पूछा हुआ है। आपका ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है ये धौलावीरा बिल्कुल सही है। जल प्रबंधन प्रणाली सबसे अच्छा धौलावीरा का था। यहीं पे वर्षा के पानी को भी स्टोर करके जल संरक्षण करते थे, जिसका यूज बाद में पानी जब नहीं रहता था तो वहाँ पे यूज होता था। ये देखिए आपके सामने दिया हुआ है किस तरह से पानी का स्टोर किया जाता था, शानदार तरीके से पानी को इकट्ठा किया जाता है। और देखिए किस तरह सिंधु घाटी सभ्यता में भी नाव के द्वारा यातायात किया जाता था। ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं। काफ़ी खूबसूरत सा दृश्य है सिंधु घाटी सभ्यता के एक नगर का, जहाँ पे जल का किस तरह से यूज हो रहा है यातायात के रूप में और अन्य चीज़ों के रूप में दिखाया गया है। निम्न में से कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन सही है आपको ये बताना है। आपके सामने है चार ऑप्शन और इसमें से कौन सा सत्य है वो आपको बताना है। पहला है अजंता की गुफाएं बाघोर की तंग नदी घाटी में स्थित हैं। दूसरा कह रहा है सांची का स्तूप चंबल की तंग नदी घाटी में स्थित है। तीसरा कह रहा है पांडव लेन गुफा मंदिर नर्मदा की तंग नदी घाटी में स्थित है। और चौथा कह रहा है अमरावती का स्तूप गोदावरी की तंग नदी घाटी में स्थित है। आपको बताना है अजंता की गुफाएं बाघोरा की तंग नदी घाटी में स्थित है, क्या ये बात सही है? या सांची का स्तूप चंबल की तंग नदी घाटी में स्थित है, ये बात सही है? या पांडवलेन गुफा मंदिर नर्मदा की तंग नदी घाटी में स्थित है? या अमरावती का स्तूप गोदावरी की तंग नदी घाटी में स्थित है? इसमें से कोई एक ही सही है और आपको वो बताना है। और आपका जो सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, अजंता की गुफाएं बाघोरा की तंग नदी घाटी में स्थित है। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। बाकी आपका सत्य नहीं है, क्योंकि सांची चंबल नदी के किनारे नहीं है और बाकी भी आपका सत्य नहीं है।
आपके सामने ये देखिए है आपका अजंता की गुफाएं हैं। देखिए कितना सुंदर है, हालांकि बहुत प्राचीन हो चुकी हैं, अब इनके बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो समाप्त हो चुकी हैं, लेकिन आज भी ये आपकी पुरातत्वविदों का एक तरह से कहिए उनके संरक्षण का, उनके अध्ययन का बढ़िया केंद्र है। यूनेस्को की सूची में भी इसको शामिल किया गया है। बहुत ही खूबसूरती से पहाड़ियों को काट करके आपकी अजंता में गुफाएं बनाई गई हैं और उसमें देखिए बौद्ध विहार भी हैं और बौद्ध चैत्य भी हैं, दोनों बनाई गई हैं। ये आपके सामने है सांची का स्तूप, जो सबसे सुंदर स्तूप माना जाता है सांची का स्तूप, जो कि मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है। आगे आपके सामने है अमरावती स्तूप, आप देख सकते हैं अमरावती स्तूप जो कि आपके आंध्र प्रदेश में है, सातवाहनों के टाइम पीरियड का है। कितना सुंदर है। यहाँ की विशेषता है कि ये संगमरमर का बना है। ये देखिए संगमरमर का बना हुआ है सांची का स्तूप। और इसके देखिए जो रेलिंग है और जो आपका जहाँ से एंट्री और एग्जिट होते हैं, कितना खूबसूरती से इसको सजाया गया है और संगमरमर के पत्थर पर काम किए गए हैं। ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं अमरावती कला की क्या विशेषता है, तो सबसे अच्छी विशेषता है कि वो संगमरमर का बना हुआ है। मुरैना के निकट स्थित चौंसठ योगिनी मंदिर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मुरैना के निकट एक चौंसठ योगिनी मंदिर है, उसके बारे में आपको बताना है कि कौन सी बात है जो सही है। आपके सामने कूट भी है और ऑप्शन भी, और ये आपका upsc में आया हुआ क्वेश्चन है। पहला है, यह कच्छप घाट राजवंश के शासनकाल के दौरान बनाया गया एक गोलाकार मंदिर है। दूसरा कह रहे हैं भारत में बना एकमात्र गोलाकार मंदिर है। तीसरा कह रहा है इसका उद्देश्य इस क्षेत्र में वैष्णव पंथ को बढ़ावा देना था। चौथा कह रहा है इसकी डिज़ाइन ने इस लोकप्रिय मान्यता को जन्म दिया है कि भारत के संसद भवन की प्रेरणा इसी से ली गई है। आपको बताना है कि कौन सी बात है जो आपकी सही हो जाएगी। आपके सामने ऑप्शन भी है और कूट भी है, और आईएएस का प्रश्न है तो निश्चित ही बहुत आसान होता है। आईएएस के प्रश्न बहुत कॉन्सेप्टुअल होते हैं। आप सभी को पता है कि गोलाकार सिर्फ यही एक मंदिर होगा इंडिया में, संभव ही नहीं है। कह रहे हैं भारत का बना एकमात्र गोलाकार मंदिर है, ऐसी कोई बात नहीं है, संभव ही नहीं है कि भारत का एकमात्र गोलाकार मंदिर हो। अगर दूसरा गलत हो गया तो देखिए बच्चों कितना आसानी से आपको उत्तर मिल गया है। आपका पहला भी नहीं हो सकता, दूसरा भी नहीं हो सकता, चौथा भी नहीं हो सकता, आपका तीसरा अपने आप से सही हो गया है। पहला और चौथा ऑप्शन सही है। यह कच्छप घाट राजवंश के शासनकाल के दौरान बनाया गया एक गोलाकार मंदिर है और इसकी डिज़ाइन से जो आपका मतलब संसद भवन है ये प्रभावित है, ऐसा लोगों की मान्यता है। ये वैष्णव धर्म से नहीं जुड़ा है बल्कि शाक्त धर्म से जुड़ा हुआ है। शाक्त यानी कि दुर्गा देवी की चौंसठ रूप की पूजा या चौ-, चौंसठ रूप की व्याख्या देखने को मिलता है। वैष्णव तो विष्णु से जुड़े होते हैं, इसलिए आपका दूसरा तीसरा दोनों गलत हो चुका है। और कितना कॉमन सेंस का था, अगर ध्यान थोड़ा सा दीजिए तो इतना भारी भरकम प्रश्न आप बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते थे। ये देखिए आपके सामने आ गया चौंसठ योगिनी मंदिर और इसी से प्रेरित होके बनाया गया है आपका संसद भवन, ऐसा मान्यता है, ऐसा लोगों का कहना है।
कितना खूबसूरती से प्राचीन काल में ही मंदिर बनाए गए हैं और कितना सुंदर इसमें देखिए स्तंभ हैं, कितने सुंदर ब्रांडे हैं, सब कुछ है। आपके सामने अगला क्वेश्चन भी आईएएस का आया हुआ है। आपके सामने है कूट और ऑप्शन भी, और आपको बताना है कौन सा है जो सही हो जाएगा। एक तरफ आपके ऐतिहासिक स्थल हैं और दूसरी तरफ आपका प्लेस है, कहाँ पे कौन सी चीज़ें पाई गई हैं और कौन सा है जो सही है। पहला ऑप्शन कह रहा है बुर्ज होम, क्या यहाँ पे चट्टानों को काटकर बनाए गए मंदिर के लिए ये प्रसिद्ध है? क्या चंद्रकेतुगढ़ टेराकोटा कला के लिए जाना जाता है? क्या गणेश्वर ताम्र पाषाण कालीन संस्कृति है या कलाकृतियों के लिए जाना जाता है? पहले में है केवल पहला सही है, दूसरे में केवल दूसरा सही है, तीसरे में केवल तीसरा सही है और चौथे में है दूसरा तीसरा सही है। ये भी आईएएस का है और कुछ आप कॉमन सेंस से भी सही कर सकते हैं और कुछ आप अपने नॉलेज से भी सही कर सकते हैं। तो आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा? तो आपका जो सही है वो है केवल और केवल आपका चौथा, क्योंकि पहला क्यों गलत है? बुर्ज होम में तो गर्ता आवास मिला है, गड्ढा घर मिला है, ये सब चीज़ें मिले हैं। यहाँ पे चट्टान को काटकर मंदिर बनाए जाने का कोई साक्ष्य नहीं मिला है। अगर ये नहीं मिला है तो आपका पहला नहीं हो सकता, आपका दूसरा नहीं हो सकता, यानी कि अब या तो केवल तीसरा होगा या दूसरा तीसरा होगा। तो याद रखेंगे आपका दूसरा तीसरा सही है। चंद्रकेतुगढ़ जो है ये आपका टेराकोटा कला के लिए प्रसिद्ध है और गणेश्वर जो है ये ताम्र पाषाण कालीन संस्कृति इसी से उद्भव हुआ, इसी से इसका डेवलपमेंट हुआ है, ये इसका आधार है। दूसरा तीसरा सही है, आपका पहला सही नहीं है। निम्नलिखित में से कौन अयोध्या में बन रहे राम मंदिर के वास्तुकार हैं? देखिए ये भी upsc में आया हुआ क्वेश्चन है और upsc सीडीएस में आया हुआ है कि अयोध्या में बन रहे राम मंदिर के वास्तुकार कौन है? पी ओ सोमपुरा हैं या चंद्रकांत सोमपुरा हैं या वृंदा सोमय हैं या बीबी दोषी हैं। आपको बताना इसमें से कौन है जो अयोध्या के मंदिर के वास्तुकार हैं, ये बताना है। तो बताएंगे बच्चा लोग आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा। आपका जो सही है वो है चंद्रकांत सोमपुरा। आपके अयोध्या में बनने वाले राम मंदिर के जो वास्तुकार हैं, जो डिज़ाइनर हैं, वो हैं आपके चंद्रकांत सोमपुरा। याद रखिएगा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आयोग के द्वारा पूछा गया है और आगे भी पूछा जाएगा, चंद्रकांत सोमपुरा। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा या से हड़प्पा सभ्यता की सर्वाधिक विशिष्ट कलाकृति है या कलाकृतियां हैं?
आपको बताना है हड़प्पा सभ्यता की सबसे विशिष्ट कलाकृति या कलाकृतियाँ कौन सी हैं। आपके सामने है ऑप्शन और आपके सामने कूट भी है और आपको बताना है सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे विशिष्ट कलाकृति या कलाकृतियाँ कौन सी हैं। पहला करा है स्टेटाइट की मुहर, दूसरा करा है मानव मानकीकृत अनुपात की ईंटें, तीसरा करा है सोने की चूड़ियाँ और चौथा करा है चांदी का थूकदान। पहले में केवल पहला, दूसरे में है पहला दूसरा, तीसरे में है दूसरा तीसरा चौथा और चौथे में है पहला दूसरा तीसरा। बताएंगे आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा। ये भी आपके upsc में आया हुआ क्वेश्चन है और जो सही है वो है आपका पहला और दूसरा स्टेटाइन के मुहर। मुहर जो है यहाँ के ये अपने आप में काफ़ी विशेष हैं और मानवकृत जो ईंटें हैं चार अनुपाते दो अनुपाते एक अनुपात में आपके पूर्वजों ने ही ईंट बनाए थे, जिससे सीख लेकर के आज के टाइम में इस तरह की चीज़ें बनाई जाती हैं। तो हैं तो सभी वहाँ की कलाकृतियाँ, लेकिन ये आपका पहला दूसरा जो है ये सबसे ज़्यादा विशिष्ट कलाकृति है जो अपने आप में साइंटिफिक है, जिसमें साइंस है या जिसमें एक मानक है। तो आपका पहला दूसरा बिल्कुल सही हो जाएगा, याद रखिएगा। आयोग का पूछा हुआ है और आप लोगों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। गांधार कला शैली नेचुरल, नेचुरल में नीले रंग की शिष्ट और हरी फिल्टाइन का उपयोग किया जाता था। गांधार शैली की मूर्तिकारों द्वारा उपयोग की जाने वाली मुख्य सामग्री के रूप में कब गचका ने पत्थरों के पूरी तरह से प्रतिस्थापित कर दिया। ये क्वेश्चन थोड़ा समझ लीजिएगा। कह रहा है कि गांधार कला शैली में शुरू में नीले रंग की शिष्ट और हरी फिल्टाइन का उपयोग किया जाता था। गांधार शैली के मूर्तिकारों द्वारा उपयोग की जाने वाली मुख्य सामग्री के रूप में कब गचकारी, यहाँ पे होगा गचकारी, गचकारी एक पदार्थ है के ने पत्थरों को पूरी तरह से विस्थापित कर दिया। कब ऐसा हुआ कि गांधार कला में जो नेचुरल नीले हरे पत्थरों का यूज किया जाता था उसको विस्थापित करके गचकारी का यूज किया जाने लगा? प्रथम शताब्दी ईस्वी में, द्वितीय शताब्दी ईस्वी में, तृतीय शताब्दी ईस्वी में या पाँचवीं शताब्दी ईस्वी में? देखिए upsc का प्रश्न है और आप लोगों को इसको याद रखना है। तो याद रखेंगे इन पत्थरों को विस्थापित करके गचकारी का जो यूज़ है ये शुरू हुआ है आपका तृतीय शताब्दी ईस्वी में। ऑप्शन नंबर आपका थ्री बिल्कुल सही है।
अगला क्वेश्चन देखिए आपकी, अच्छा ये है आपकी गांधार कला। देखिए ये गांधार कला है, मैंने आप लोगों को गांधार कला के बारे में बहुत सारी बातें बताई भी थी। गांधार कला की विशेषता जान लीजिए क्या है। सबसे खूबसूरत बात तो ये है कि इसमें शरीर को बहुत हिष्ट पुष्ट बलिष्ठ दिखाया जाता है, यानी कि देखिए मसल्स दिखाए जाते हैं कि मसल्स जो हैं वो उभरे हुए हैं, यानी कि काफ़ी पहलवानों वाली बॉडी दिखाई जाती है जिसमें मसल्स उभरे हों। इसमें सिलवट वाले वस्त्र होते हैं जिसमें आप देखते हैं चुन्नट होती है। वस्त्र को पारदर्शी बनाए जाते हैं, यानी कि बॉडी पार्ट दिखाई देता है। इसके अलावा इसमें आँख देखिए और नाक नक्शे देखिए काफ़ी नुकीले और खूबसूरत होते हैं। इसके अलावा इसमें बाल घुघराले होते हैं, बाल को घुघराला बनाया जाता है और पीछे का आभा मंडल काफ़ी आकर्षक होता है। ये सारी चीज़ें जो हैं आपके गांधार कला की विशेषता है, जिसमें बुद्ध को काफ़ी खूबसूरत दिखाने का प्रयास किया जाता है। उनके बॉडी पार्ट्स काफ़ी अच्छे होते हैं, पहलवानों वाले। शरीर पे पारदर्शी सिलवट युक्त वस्त्र होता है, बाल घुघराले, आंख और नाक काफ़ी खूबसूरत कटिंग में बने होते हैं, तिरछे नुकीले होते हैं, पीछे आभा मंडल काफ़ी आकर्षक होता है। ये सारी विशेषता गांधार कला की है। बुद्ध का जब शांत और जो है बिना बाल वाला बिना वस्त्र वाला ध्यान मुद्रा में हो तो समझ जाइएगा मथुरा है। और जब आकर्षक हो, हिष्ट पुष्ट बलिष्ठ हो और अच्छे से उनका अलंकरण किया गया हो तो समझ जाइएगा कि वो गांधार कला का है। निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पाई स्थल नहीं है? इनमें से कौन सा है जो हड़प्पा का स्थल नहीं है? पहला कह रहा छिन हुद्रो, दूसरा कह रहा शाह गौरा, तीसरा कह रहा कोट दीजिए और चौथा कह रहा देसलपुर। आपके सामने है चार ऑप्शन और आपको बताना है कि आपके हड़प्पाई स्थल कौन सा नहीं है। शानदार प्रश्न है और ये भी देखिए आयोग का पूछा हुआ upsc सीडीएस का है और इसमें जो सही हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर टू शाह गौरा। शाह गौरा जो है ये मौर्य काल से जुड़ा हुआ एक अभिलेख है और ये शाह गौरा अभिलेख जो है ये कहाँ से मिला है? ये गोरखपुर से मिला है, गोरखपुर से मिला है, याद रखिएगा गोरखपुर से मिला है। और यहाँ से क्या पता चलता है? यहाँ से सूखे के टाइम में लोगों को अनाज वितरण का उल्लेख मिलता है कि लोगों को अनाज वितरण किया जाता था, लोगों को मदद किया जाता था। तो शाह गौरा आपके गोरखपुर में है और यहाँ से सूखे के टाइम में प्रजा की मदद का उल्लेख मिलता है। ये मौर्य काल से जुड़ा हुआ है। बाकी आपका सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल हैं, ये सारी चीज़ें याद कर लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। किस राज्य में मंदिर निर्माण को कल्याण मंडप का, ये देखिएगा ध्यान दीजिएगा, आयोग का पूछा हुआ क्वेश्चन है, कह रहा है किस राज्य में मंदिर निर्माण को कल्याण मंडप का निर्माण पर उल्लेख मतलब उल्लेखनीय विशेषता है। एक उल्लेखनीय विशेषता है कल्याण मंडप। कौन से मंदिर निर्माण मतलब शैली में जो आपका कल्याण मंडप है ये एक उल्लेखनीय विशेषता है।
चालुक्य की, चंदेल की, राष्ट्रकूट की या विजयनगर की? आपके सामने ऑप्शन है और ये भी आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। upsc सीएससी का है ये प्रश्न। कह रहा किस राज्य में मंदिर निर्माण में कल्याण मंडप का निर्माण एक उल्लेखनीय विशेषता है? चालुक्य हैं, चंदेल हैं, राष्ट्रकूट हैं और विजयनगर है। किसी एक राज्य के मंदिरों में कल्याण मंडप बनाया जाता था। कल्याण मंडप का मतलब होता है जहाँ देवी देवताओं का विवाह किया जाता था। देवी देवताओं का जहाँ पे विवाह होता था उसी को कल्याण मंडप कहा जाता था। कल्याण मतलब होता है विवाह, मंडप मतलब जहाँ हो तो मंदिर है तो यहाँ पे देवी देवताओं का जहाँ विवाह होता था उसको कल्याण मंडप कहते थे। और ये कल्याण मंडप विशेषता है विजयनगर साम्राज्य के मंदिरों का। ये आयोग के द्वारा पूछा गया है और आगे भी पूछा जाएगा, इसको याद रखिएगा। अगला, भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कौन सा कथन है जो सही हो जाएगा। पहला कहना, फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा और खानकाह बनाने में सफ़ेद संगमरमर का उपयोग किया गया था। दूसरा कह रहा है लखनऊ में बड़ा इमामबाड़ा और रूमी दरवाज़ा बनाने में लाल बलुआ पत्थर और संगमरमर का उपयोग किया गया था। अब आपको बताना केवल पहला सही है, केवल दूसरा सही है, दोनों सही है और कोई सही नहीं है। तो ये प्रश्न आईएएस में आया हुआ है, लेकिन इसमें भी देखिए डिस्प्यूट जो है देखने को मिला है। एक बुक में मैंने देखा था तो उसमें जो है पहले को सही किया था, दूसरे को गलत कर दिया था। लेकिन ये नितिन सिंघानिया की किताब से मैं आप लोगों को क्वेश्चन करा रही हूँ और ये नितिन सिंघानिया के जो पुस्तक है ये Art & Culture की सबसे अच्छी इस समय की पुस्तक मानी जाती है। इसमें बताया गया कि कोई भी सही नहीं है, यानी कि दोनों गलत हैं, कोई भी सही नहीं है। फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाज़ा और खानकाह बनाने में सफ़ेद संगमरमर का उपयोग हुआ है, इनके हिसाब से गलत है। लखनऊ में बड़ा इमामबाड़ा और रूमी दरवाज़ा बनाने में लाल बलुआ पत्थर और संगमरमर का उपयोग हुआ है, ये बात भी गलत है। तो नितिन सिंघानिया की पुस्तक के हिसाब से दोनों बातें सही नहीं हैं, इनमें से कोई भी सत्य नहीं है, ये बात याद रखिएगा, आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। ये देखिए आपके सामने है बुलंद दरवाज़ा जो कि फतेहपुर सीकरी में है, अकबर ने बनवाया है, लाल बलुआ पत्थर का बना है और इसमें आपको ये काफ़ी खूबसूरती से दिख भी रहा होगा। हालांकि ये क्वेश्चन में कहा गया कि इसमें सफ़ेद संगमरमर का यूज किया गया है, तो सफ़ेद संगमरमर का यूज नहीं हुआ है ऐसा नितिन सिंघानिया की पुस्तक में कहा जा रहा है। ये लाल बलुआ पत्थर का बना हुआ बुलंद दरवाज़ा है जो फतेहपुर सीकरी में अकबर ने बनवाया था। किस उपलक्ष्य में बनवाया था ये क्वेश्चन भी आया है, तो गुजरात विजय के उपलक्ष्य में बनवाया था, ये बात याद रखिएगा। गुजरात विजय के उपलक्ष्य में अकबर ने बनवाया था बुलंद दरवाज़ा जो फतेहपुर सीकरी में है और लाल बलुआ पत्थर का है। यह है आपका बड़ा इमामबाड़ा। बड़ा इमामबाड़ा में क्वेश्चन कह रहा था कि लाल बलुआ पत्थर और संगमरमर का उपयोग किया गया है, तो ये देखिए आपके सामने है बड़ा इमामबाड़ा और ये देखिए आपका I think ये संगमरमर का ही है, लाल बलुआ पत्थर का यूज़ नहीं हुआ है, इसीलिए ये क्वेश्चन I think गलत कर दिया गया है। तो आपके सामने देखिए बड़ा इमामबाड़ा भी है जो कि आपने आपके कहाँ है? लखनऊ में है। बड़ा इमामबाड़ा आपके लखनऊ में है और ये आई थिंक ये संगमरमर का बना है, इसीलिए इसको लाल बलुआ पत्थर कहने की वजह से गलत कर दिया है। तो उम्मीद है आज की क्लास आप लोगों को समझ में आई होगी। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे गलत बताया गया है, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। आईएएस में आया हुआ प्रश्न है और वो आपके सामने मैंने रखा था। तो उम्मीद है आज की क्लास आप लोगों को अच्छी लगी होगी। फिर हम लोग ऐसे ही शानदार प्रश्नों के साथ मिलेंगे और खूब अच्छे से डिस्कशन करेंगे। क्लास आप लोगों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। सारे प्रश्न आयोग के पूछे हुए हैं और आपकी प्रश्न आज के सारे के सारे नितिन सिंघानिया से लिए गए हैं, जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। तो आज के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट डे मिलेंगे ऐसे ही शानदार प्रश्नों के साथ। Thank you, thank you so much.